ये garden of five senses है, जो दिल्ली में एक बहुत बड़ा बागीचा है और ये दिल्ली के साकेत में स्थित है। आज हम यहाँ आए हुए हैं और आज दिल्ली सरकार के द्वारा यहाँ पे बहुत बड़ा एक मेला लगाया गया है। लगभग ये पंद्रह से बीस दिनों तक मेला चलेगा। और आप देखिए कि वेस्ट से बनी हुई चीज़ें जो मतलब कि हमारे इस्तेमाल की चीज़ें नहीं है, पुराने टायर हैं या पुरानी वस्तुएँ हैं, उससे बनी हुई तमाम चीज़ें यहाँ पे लगाई गई हैं और बहुत सुंदर तरीके से इसे सजाया गया है। तो आइए इस मेले की सैर करते हैं। ये देखिए टायर से बना हुआ है और ये भी साइकिल की रिंग से बना हुआ है। ये सारी चीज़ें जो है वेस्ट मटेरियल से बनाई गई हैं और इसे सजावट के सामान में तब्दील कर दिया गया है। तो एक तरफ जहाँ इससे वेस्ट का रीयूज हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ इससे कचरा और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी हो रहा है। तो इस पूरे मेले में ये वेस्ट मटेरियल से आपको बनी हुई चीज़ें दिखेंगी। इसके अलावा आपको जो है तरीके तरीके के फूल और तरीके तरीके के जो है पौधे दिखाई देंगे। तो जो फूल और पौधे हैं उसको हम दूसरे वीडियो में दिखाएंगे। ये देखिए पॉटरी का कितना सुंदर काम है यहाँ पे, जो पूरी तरह से इको फ्रेंडली है। यहीं पे बनाया जा रहा है, जो कुम्हार काम करते हैं, मिट्टी का काम जो होता है, यहीं पे मिट्टी का जो चाक होता है वो भी बना हुआ है। देखिए आप, चाक से ये मिट्टी बनाई जाती है और ये मिट्टी आपको यहीं पे रंगी भी जाती है। यहाँ पे देखिए ये लोग मिट्टी से छोटे-छोटे खिलौने बना रहे हैं और तरह-तरह की सजावट की चीज़ें बना रहे हैं। अब ये जो है ये पुराने बोतलों से बनाया गया है, ग्रीन हाउस लिखा है इस पे। और इसके अंदर क्या है कि आप ऐसी खेती कर सकते हैं, इसमें सनलाइट नहीं पहुंचेगा। तो पॉली हाउस वाली जैसे जो खेती होती है जिसमें कि सनलाइट को कंट्रोल किया जाता है, वो यहाँ पे छोटे स्तर पे करके दिखाई गई है। इसमें क्या है, पुराने बोतलों का इस्तेमाल किया गया है और उनका रीयूज करके एक ऐसा घर बनाया गया है कि जिसके अंदर खेती की जा सकती है छोटे-छोटे पौधों की। और अब हम चलते हैं आगे पार्क में बढ़ते हैं। ये देखिए पेड़ों पे जो है मिट्टी को रंग के और उसके ऊपर पुराने कपड़े पहना के तरीके तरीके के आकृतियाँ बनाई गई हैं, बंदर, इंसानों की आकृतियाँ। और ये रात को आठ बजे तक खुल रहा है ये पार्क, तो आप रात को देखेंगे तो ये बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, क्योंकि इसमें लाइटिंग बहुत अच्छे से की गई है और ये सारा जो है रीयूज करके बनाया गया है। आप देखिए ये पेड़ों पे आपको दिखेगा लटका हुआ जो ये मानव आकृतियाँ हैं और भी कई तरीके के जो इंसानों के जैसे, बंदरों के जैसे लटकाया गया है। तो और बहुत बड़ा पार्क है ये। इसकी एंट्री फीस इस समय चालीस रुपये है, तो सस्ता भी है, ज़्यादा महंगा नहीं है, कोई भी जा सकता है। और दिल्ली जैसी जगह पे इसका अपना एक महत्व है, क्योंकि दिल्ली में पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है, वो भी अगर एयर पॉल्यूशन की बात करें तो।
ये इसका सेंट्रल पार्क, सेंट्रल एरिया है बिल्कुल। यहाँ पे देखिए घंटियाँ बनाई गई हैं जो कि ये अपने आप जब हवा चलती है तो हवा से क्या होता है कि ये हिलती हैं और ये बजने लगती हैं और बहुत अच्छा नेचुरल आवाज़ इनका होता है। ये सबसे पिछला हिस्सा है और ये फाइव सेंसेस जो है, पाँच सेंस जो माया सभ्यता से लिया गया है और ये ऋतुओं के आधार पर रखा गया है। जैसे देखिए ये हेमंत ऋतु जो होती है इसमें टेस्ट की बात की गई है। तो आप इस पे देखेंगे, इस पे देखिए सब कुछ लिखा हुआ है कि इसमें जो ऋतु होती है वो जैसे बसंत ऋतु दृश्य की बात होती है, क्योंकि बसंत प्रेम का महीना माना जाता है, तो इसमें जो है दृश्य देखने की चीज़ है। तो पांच सेंस जो होते हैं, जैसे कि एक तो सूंघना हो गया, देखना हो गया, स्पर्श करना हो गया, ऐसे सुनना हो गया, और इसके अलावा जो है पांचवा सेंस जो है वो है टेस्ट, गंध। तो ये पांचों सेंस है और ये पार्क है जो कि बहुत सजाया गया है अच्छे से। और ये पार्क का सबसे पिछला हिस्सा है जहां अभी हम शूटिंग कर रहे हैं। तो इसी की वजह से इसका नाम जो है garden of five senses रखा गया है, क्योंकि ये फाइव सेंसेस के आधार पे है और इसके इन मूर्तियों के द्वारा दिखाया गया है। तो आपको ये रिपोर्टिंग कैसे लगी हमें ज़रूर बताएं।